Hello and welcome friends, Python सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो पाइथन प्रोग्रामिंग की है। आज के इस वीडियो में पाव फंक्शन के बारे में सीखेंगे। जी हां दोस्तों, पाव नाम का एक फंक्शन पाइथन में भी होता है और ये predefined होता है। काम कैसे करता है ये देखते हैं। ए यहां पर एक वेरिएबल बनाया हमने, a is equal to, अब देखिएगा यहां पे लिखा a is equal to, अब पाव नाम का जो फंक्शन है उसको यूज करते हैं और यहां पे दे देते हैं 2। अगर मैं यहाँ पे 2 देता हूं और 2 पे पावर 3 करता हूं तो 2 पे पावर 3 का मतलब होता है 8, जैसा कि आपको पता ही है। ठीक है, अब इसको प्रिंट करवाने वाले हैं हम, तो चलिए आइए प्रिंट करवाते हैं। तो a को प्रिंट करवाते हैं, देखते हैं 8 रिजल्ट हमें मिलता है या नहीं। हमें a को प्रिंट करवाना है और ये a को हम प्रिंट करवा रहे हैं, 5 प्रेस करके इसको रन कराया तो यहाँ पर रिजल्ट हमें 8 ही मिल रहा है, देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे चेंज करते हैं, लाइक यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं 8 कर देता हूं, ठीक है, या फिर 5 कर देता हूं, तो ये 5 किया, 5 पे पावर 3 का मतलब क्या हुआ 125। ठीक है, तो एक बार चेक करते हैं 125 रिजल्ट मिलता है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये 125 कैलकुलेट करके दे दे रहा है। अगर 5 टू the power 4 कर देते हैं तो 625 आना चाहिए। एक बार चेक करते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रिजल्ट 625 ही आ रहा है। तो पाव फंक्शन जो predefined फंक्शन होता है पाइथन में कुछ इसी तरीके से काम करेगा। ओके।